सबको जय मसीह की। एक बार फिर से आपके सम्मुख मुझे आने के लिए परमेश्वर ने सहायता की, उसके लिए मैं परमेश्वर का बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ। कुछ समय से मैं वीडियो नहीं बना पा रही थी, उसके लिए मैं आपसे माफ़ी चाहती हूँ। और क्योंकि मुझे खुद को है कि परमेश्वर का वचन मुझे देना है है ना? और हर एक सुबह मुझे एक अच्छा परमेश्वर का वचन आप तक पहुंचाना है, तो वो मेरे मन में है। तो कुछ समय से मैं नहीं दे पा रही थी, उसके लिए मैं माफ़ी चाहती हूँ। आज और आज आज फिर से एक छोटी सी बात लेके मैं आपके सम्मुख प्रस्तुत हुई हूँ और ये भी एक परमेश्वर का वचन है और ये हम सबों के लिए है। जैसे कि आप नीति वचन में देखेंगे, नीति वचन अठारह के इक्कीस में जब आप देखोगे, जीभ के वश में मृत्यु और जीवन दोनों होते हैं और जो उसे काम में लाना जानता है वह उसका फल भोगेगा। कितनी बड़ी बात है ये। अगर अपन देखें तो अपनी जो मुख में एक जीभ है जिसमें एक हड्डी नहीं है और बिना हड्डी वाली ये जीभ है और झट से फिसल भी जाती है और इसको काम में लाना जो जानता है वो उसका फल भोगेगा। तो जीवन और मृत्यु क्लियर लिखा है वचन में, जीवन और मृत्यु जो है वो इस जीभ के ऊपर है। तो हमें इस जीभ को काम में लाना आना चाहिए, ये बात है। देखो, इस जीभ से हम किसी को अच्छा भी बोल सकते हैं, बुरा भी बोल सकते हैं। इससे, इस जीभ से हम आशीष भी दे सकते हैं और इससे श्राप भी दे सकते हैं। तो ये चीज़ परमेश्वर ने आपके सम्मुख रखी है कि आप अपनी जीभ को किस तरह से लेना चाहोगे। देखो, परमेश्वर ने कोई बंधन नहीं दिया आपके ऊपर, आपको क्लियर एक सामने रख दिया है कि ये रास्ता है, एक मृत्यु और एक जीवन, आपको चुनना है। आप चुनिए कि आप कौन सी, कौन से रास्ते को चुनना चाहते हैं। आप अ, दोनों बातें नहीं हो सकती, है ना। एक व्यक्ति दो स्वामियों, स्वामियों की सेवा नहीं कर सकता, वो एक ही करेगा, दो की नहीं कर सकता। इसीलिए इसी तरह से आप दोनों रास्तों पे नहीं चलोगे, वरना बीच मझधार में रह जाओगे, फिर कोई फ़ायदा नहीं है। आप अगर चाहते हैं कि आप अपनी जीभ को एक अच्छे काम के लिए इस्तेमाल करने पाएँ तो आप कीजिए। ऐसा नहीं कि आप इसी मुंह से, इसी जीभ से आप किसी के लिए अच्छा बोल रहे हैं और टर्न हो के दूसरे को आप उसी जीभ से कुछ गलत बोल रहे हैं, ये नहीं हो सकता। परमेश्वर का वचन एकदम क्लियर है, एकदम क्लियर है, क्लियर लिखा है, जीभ के वश में मृत्यु और जीवन दोनों होते हैं, दोनों होते हैं। आप इसको, मैं परमेश्वर पे बहुत विश्वास करके आपसे बताती हूँ मैं कि आप क्लियर, आप इसको, इसको एक आजमा के देखिए। मैं उनके लिए बोलती हूँ जो माताएं हैं, आपके बच्चे कैसे भी हैं, चाहे वो आपकी बात सुनते हैं, नहीं सुनते, मानते नहीं मानते, लेकिन आप एक चीज़ करके देखिए, आप अपने मुख से हर पल उनको एक आशीर्वाद देते रहिए। आप आशीर्वाद देते रहिए, आप आशीर्वाद देने वाले बन जाएंगे। आपका आशीर्वाद वहाँ जाके काम करेगा, उस बंदे में काम करेगा।
सच में आप करके देखिए। आप प्लीज़ कभी किसी को श्राप मत दीजिए, कभी किसी के बारे में इतना बुरा मत बोलिए। और ऐसा नहीं है कि आप में कोई शक्ति है, नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, आप में ऐसी कोई शक्ति नहीं है जिसके कारण आप किसी को श्राप देंगे और कुछ हो जाएगा, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ये आपके वश में एक चीज़ दी है परमेश्वर ने आपके जीभ के अंदर की, ये जो जीभ इतनी जो सबको आशीष दे सकती है और उससे और उससे अगले का अगर अच्छा हो रहा है और उसके लिए आप दूसरी बातें क्यों इस्तेमाल करेंगे, है ना। तो ये मत समझिए कि आपके पास बहुत बड़ी पावर है। पावर किसके लिए? किसी को बुरा करने के लिए नहीं, एक अच्छा करने के लिए। तो एक छोटी सी जीभ जिसके अंदर कोई हड्डी नहीं है, जिसमें कोई लगाम नहीं है। देखो आपको एक बात बताऊं, घोड़े में लगाम लगा के हम उसको रोक सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन जीभ में लगाम लगती नहीं है। तो आज का वचन मेरे उन लोगों के लिए जिनको लग रहा है ऐसा कि नहीं, हमसे ऐसा नहीं हो पा रहा है, कि हमारी जो आ, हम इसको कंट्रोल नहीं कर पा रहे, तो मेरे प्रियो मैं आपसे एक बात बोलूँगी, आप सबसे पहले तो प्रार्थना कीजिए और अपने जितनी भी ज्ञानेंद्रियां हैं परमेश्वर के हाथ में सौंप दीजिए कि प्लीज़ मेरे प्यारे पिता, मैं इस जीभ को आपके हाथों में समर्पित करती हूँ। इसके अंदर से जो शब्द निकलेंगे वो आपके होना चाहिए। ये जीभ किसी की ज़िंदगी बचाने वाले होना चाहिए। ये जीभ जो है ना किसी को आशीर्वाद देने के लिए होना चाहिए। अगर आपको परमेश्वर के साथ जाना है, अगर आपको स्वर्ग में जाना है या परमेश्वर के साथ उस जगह पे वास करना है जहाँ पे परमेश्वर खुद रहता है, सच में अगर आप ऐसा करना चाहते हैं तो ज़रूर कीजिए। परमेश्वर का जो आने का समय बहुत नज़दीक है। आपको उसका समय नहीं पता ना मुझे पता है, किसी को नहीं पता, बस इतना पता है पलक झपकते ही वो सब कुछ हो जाएगा। तो धीरे धीरे कीजिए। हम पिछले कुछ वीडियो से एक सीरीज़ जैसे चला के आ रही हूँ, जैसे कि मैंने पहले वीडियो में कुछ बताया, फिर कुछ बताया, फिर कुछ बताया। आज मैं जीभ को लेकर कुछ बता रही हूँ कि Apni jeebh पे कंट्रोल रखिए। हाँ देखो, अपन मनुष्य हैं तो कुछ प्रॉब्लम, कुछ ऐसा होता है कि कई बातें हमारे सामने ऐसी आ जाती हैं, कुछ परिस्थितियाँ ऐसी हो जाती हैं जिसके कारण हम लोग क्या करते हैं, मुंह खोल देते हैं। लेकिन आपसे एक बात बोलूं, आप कंट्रोल कर सकते हो। मैंने किया है। मैं हमेशा आपको वही बात बताऊंगी जो मैंने की है। मैं ऐसा कुछ नहीं बताऊंगी जो कि मैंने नहीं किया। मैंने मेरी जीभ पे कंट्रोल करना सीखा है और एक दिन में नहीं हुआ था ये। इसके लिए मैंने प्रयत्न किया है, मैंने प्रार्थनाएं की हैं। मैं हमेशा एक प्रार्थना करती हूँ कि मेरे शब्दों से किसी को भी प्रॉब्लम ना हो, इसके लिए मैं हमेशा बचने की कोशिश करती हूँ। उससे किसी को लगता है कि अरे ये तो वो बहुत ज़्यादा वो हो गई है कि ये तो हमसे बात नहीं करती, ऐसा नहीं है। मैं मेरे शब्दों को कंट्रोल करती हूँ।
आपको एक बात और बताती हूँ, जब भी कुछ ऐसा होता है मेरी लाइफ के अंदर, मेरे जीवन में, कि कोई बात हो जाती है, इस इससे चाहे मान लो कि मैं घर में हूँ और घर में चाहे मेरे पति से मेरी कोई बात हो गई है है ना, तो मैं क्या करती हूँ, चुप हो जाती हूँ। अब उसके लिए तुम चाहे कुछ भी समझो, मैं बहुत शांत हो जाती हूँ। और शांत होके फिर मैं क्या करती हूँ, एक शब्द भी नहीं बोलती हूँ। इसके लिए मैं जानती हूँ कि अगलों के मन में बहुत तकलीफ़ होती है, मुझसे बात नहीं कर रही, उनके मन में बहुत सारी बातें आ जाती हैं, लेकिन मैं क्या कर रही होती हूँ, मैं मेरे उन शब्दों पे कंट्रोल कर रही होती हूँ। मेरी लड़ाई मुझसे हो रही होती है, मैं अपने आप से लड़ रही होती हूँ। मैं मैंने उन शब्दों से लड़ रही होती हूँ कि नहीं, मुझे ऐसा नहीं बोलना है, मुझे ऐसा नहीं करना है। और दूसरा, मैं अपने आप को जांचती रहती हूँ कि परमेश्वर कहीं ऐसा तो नहीं मैं बहुत गलत रास्ते पे तो नहीं चली जा रही। गलत रास्ता मीन्स that means कि मेरे मुँह से कोई शब्द ऐसा निकल जाए और मैं परमेश्वर की नज़र से हट ना जाऊँ। मैं अपने आप को जांचती रहती हूँ हर पल, हर घड़ी। और ऐसा मुझे कभी लगता है कि मेरे शब्दों से किसी से को तकलीफ़ होती है, तो मैं अपने शब्दों को वहाँ बहुत ज़्यादा इतना कंट्रोल करती हूँ कि मैं आगे मैं बात नहीं करती हूँ। मैं बहुत शांत रहती हूँ उस समय, बिल्कुल चुप रहती हूँ मैं। देखने वालों को चाहे कुछ भी लगे, कुछ भी लगे, मुझ देखने वाले और मुझे जो भी ऑब्ज़र्व कर रहे हैं उनको कुछ भी लगे, मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। पता है क्यों? क्योंकि मैं वो कुछ और कर रही होती हूँ। मुझे मेरे परमेश्वर के साथ मिलना है, मुझे मेरे परमेश्वर के साथ रहना है। मुझे उस चीज़ समय जांचना है कि अगर मुझे गुस्सा आ रहा है तो प्यारे पिता इसको आप कंट्रोल कीजिए, मेरे शब्दों को आप कंट्रोल कीजिए। क्योंकि मेरे साथ पहले ऐसा हुआ था, मैं आपको एक थोड़ा छोटा सा एक शेयर करती हूँ कि कुछ हो, कुछ बात होती तो फिर मैं क्या करती कि जैसे कि मैं बहुत कंट्रोल करके अगर मैं कुछ अगले को बहुत आराम से भी किसी को अगर मैं अगर आंसर कर रही होती, जवाब दे रही होती, तो उसको अगले को वो बात कुछ और लग जाती। तो इसके लिए मैंने क्या किया, उसको मैं अपने आप पे कंट्रोल करना, अपने आप को शांत करना स्टार्ट किया, मैं चुप रहना स्टार्ट किया। और उसके बाद में जब मैं जब मेरा वो काम हो चुका होता जो मैं कर रही होती हूँ, कंट्रोल करना, वर्डिंग को जो है वो उसको कंट्रोल करना, जीभ को कंट्रोल करना, जब मैं कर रही होती हूँ ना, जब ये मेरा काम हो जाता है तो मैं अगले से बात भी करती हूँ, उनको बोलती भी हूँ कि मेरे साथ में ये चीज़ है तो आप प्लीज़ बुरा मत मानिएगा, ये चीज़ है मेरे साथ, मैं चुप हो जाती हूँ। तो आप अपनी जीभ पे कंट्रोल करना ज़रूर सीखिए। अगर अभी तक आप ऐसा कर रहे हैं कि अपनी इसी जीभ से किसी को आशीर्वाद भी दे रहे हैं और किसी को श्राप भी दे रहे हैं, आप इससे अच्छा भी बोल रहे हैं, किसी को बुरा भी बोल रहे हैं, नहीं, दोनों में से एक काम कीजिए और वो चुनना आपको है, वो चुनना आपको है।
ऐसे नहीं हो सकता कि आप इसी मुँह से गाली गलौज कर रहे हैं और इसी मुँह से परमेश्वर का नाम ले रहे हैं। गलत है ये, बिल्कुल गलत है। या तो आप गाली गलौज कर लीजिए या परमेश्वर का नाम ले लीजिए, पर दोनों बात मत कीजिए प्लीज़। तो आज का वचन मेरे उन लोगों के लिए है, मेरे प्रिय भाइयों और बहनों। आप ये मत सोचना कि ये वचन सिर्फ आपके लिए, ये वचन मेरे लिए भी है। पता है, जब मैं ये वीडियो बना रही हूँ ना, तो इसमें मैं खुद अपने आप को ये बात बोल रही हूँ, क्योंकि मैं इसमें दिखाई दे रही हूँ। तो वचन जो दोधारी तलवार होता है, और ये मुझे भी काटेगा, आपको भी काटेगा। तो आज का मेरा वचन जो था, नीति वचन 18 का, जो 21 है, जीभ के वश में मृत्यु और जीवन दोनों है। और आप आजमा के देखिए, बंद कीजिए उन सारी बातों को जो आपको लग रहा है। आप अपने आप को जांचिए, कहीं ऐसा तो नहीं है मेरे मुख से कोई ऐसी बात हो रही है जिससे कि दूसरों को तकलीफ हो रही है, कहीं ऐसा तो नहीं मेरे मुख से कुछ और निकल जाए। नहीं, आप अच्छा ही बोलिए, कितना भी बुरा किसी ने किया आप उसके लिए प्लीज़ अच्छा बोलिए, वो आपके लिए अच्छा होगा। अगर किसी ने आपको परेशान किया, किसी ने आपको सताया है, आपके जीवन में बहुत तकलीफ़ें अगर किसी ने दी है, तो अभी आप उसके बारे में अच्छा बोलिए, अच्छा कीजिए। ये उस इंसान को दिखाने के लिए नहीं, किसी को दिखाने के लिए नहीं, आपको परमेश्वर के नज़दीक जाना है। आपको पता है जब यीशु मसीह के हाथों में कीलें ठोकी जा रही थी तो उन्होंने क्या बोला था? उन्होंने एक ही बात बोली, हे मेरे पिता, ये नहीं जानते कि ये क्या कर रहे हैं, इन्हें माफ़ करना। तो आप मुझे बताइए, जब उन्होंने ऐसा किया तो हम क्यों ना करें? आपके जीवन में कभी भी कोई तकलीफ़ हो या कोई आपको इतना तकलीफ़ देना, तो यीशु मसीह की सूली की मृत्यु को ज़रूर याद कर लीजिएगा, आप सब कुछ भूल जाएंगे, सब कुछ। तो अपनी जीभ को ज़रूर कंट्रोल कीजिएगा। छोटी सी एक काम आज हम कर ही लेते हैं, आज से आप स्टार्ट कर दीजिए अच्छा बोलना। अच्छा मीन्स किसी के लिए भी आप अच्छा बोलिए और आप पॉजिटिव होके बोलिए। आपके अंदर परमेश्वर ने एक चीज़ रखी है, उसको कॉन्फिडेंस में लेके आप पॉजिटिव बोलिए और आप खुद देखेंगे उसका नतीजा। आप ये मत सोचिए कि आपको तुरंत सब कुछ ऐसा हो गया कि आपने बोला और हो गया, नहीं, थोड़ा समय लगता है। आप करके तो देखिए। आज हम अपनी जीभ पे कंट्रोल करेंगे। जो भी मेरे भाई और बहनों इसको देख रहे हैं और जिनको भी ज़रूरत थी इस इस छोटे से वचन की, जिनसे ये बात करें, तो मेरे प्यारे प्रियो, मैं आपसे एक ही बात बोलूँगी, परमेश्वर को धन्यवाद ज़रूर देना, उनको ज़रूर धन्यवाद देना। और मेरे मुझे भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना अगर आपको लगता है कि नहीं ये किसी के लिए है ये चीज़, तो आप मुझे भी आगे बढ़ने का मौका मिलेगा, तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा। मैं एक अच्छा वीडियो बना के और ऐसा करके मुझे अभी तक कुछ ऐसा नहीं आता, मुझे सिर्फ इतना लगता है कि मुझे मेरे प्रभु का एक वचन मुझे देना है ताकि वो किसी के जीवन में काम करे।
तो आज से हम अपने jeebh को कंट्रोल करेंगे। मेरे प्रिय, मेरे भाइयों और बहनों, देखने वाले तमाम लोगों, मैं आपको एक ही बात बोलूँगी, आप ज़रूर अपना ये काम एक शुरुआत ज़रूर कीजिए। तो चलिए एक छोटी सी शुरुआत फिर से करते हैं अपनी jeebh को कंट्रोल करने का, जो कि इसमें लिखा है। और हम जीवन को ही चुनेंगे, हम मृत्यु को क्यों चुनें? हमारा जीता परमेश्वर है, हम जीते परमेश्वर की संतान हैं, हम ज्योति की संतान हैं, तो हम जीवन को ही तो चुनेंगे। तो आज से अपने सारे ज्ञानेंद्रियों को परमेश्वर के सम्मुख रख के और उसमें ही बढ़ते जाएंगे। परमेश्वर में आपको सबको जय मसीह की।